अच्छा, हमारे पास है bacteriophage. Bacteriophage को हम सिंपली फेज वायरस भी कहते हैं। एक तो हमारे पास वर्ड बैक्टीरियो है, दूसरा हमारे पास क्या है फेज। फेज बेसिकली क्या है, वायरस है। बैक्टीरिया हमारे पास क्या है, बैक्टीरिया, मतलब ये वो वायरस है bacteriophage जो किस पे अटैक करेगी, बैक्टीरिया पे। ये हमारे पास स्ट्रक्चर है bacteriophage का। सबसे ऊपर हमारे पास क्या है, कैप्सिड है। कैप्सिड के अंदर हमारे पास क्या है, डीएनए है। ठीक है, अगर इसके लेफ्ट साइड पे देखें हमारे पास ये तो हमारे पास हो गया जनरलाइज स्ट्रक्चर। अगर इसका हम ओपन स्ट्रक्चर देखें तो इसके अंदर हमारे पास क्या है, ऊपर वाला पोर्शन हेड है। हेड जहाँ पे खत्म हो रहा है यहाँ पे क्या है, नेक है, गर्दन है उसकी। नेक या इसे हम कॉलर भी कह देते हैं, कॉलर। कॉलर के साथ क्या अटैच होती है इसकी टेल। टेल के नीचे हमारे पास क्या होती है, टेल पिन्स। टेल पिन्स होती हैं, या पहले आपके पास बेस प्लेट आती है, बेस प्लेट के साथ क्या होती है, टेल पिन्स। टेल पिन्स हम किस लिए यूज करते हैं, क्योंकि जब इसकी हम टेल फाइबर्स लगा देते हैं ना, इसकी ये टांगे टांगे लगाने के बाद हमने उनको फिक्स भी तो करना है, तो हम उनके अंदर क्या लगा देते हैं, टेल पिन्स लगा देते हैं। That like is the structure of a bacteriophage. Ji, structure of bacteriophage की बात की जाए तो ये टैडपोल शेप्ड वायरस होता है। इसके अंदर आपके पास एक हेड होता है, नेक होता है और टेल होती है। अगर हेड की बात की जाए तो इकोसाहेड्रल होता है शेप के अंदर। टैडपोल आपके पास असल में होता है, जब पहले तो आपके पास फर्टिलाइजेशन होती है स्पर्म और एग के मिलने से, उसके बाद आपके पास जाइगोट बना, जाइगोट के बाद उसके अंदर क्या होती है, क्लीवेज होती है, ब्लास्टोमेयर्स बनते हैं, फिर गैस्ट्रुलेशन होती है, गैस्ट्रुलेशन के बाद ऑर्गेनोजेनेसिस होती है, ऑर्गन्स बनते हैं, ऑर्गन्स के बनने के बाद आपके पास मेटामॉर्फोसिस होती है। अब मेटामॉर्फोसिस में आपके पास क्या होता है कि जानदार जो बनता है ना, इन्फेंट जो बनता है, इसे हम कहते हैं larva. That is called as larva. अब ये जो आपके पास टैडपोल है ना, ये फ्रॉग का लार्वल स्टेज है। हाँ, इसके अंदर क्या होती है, टेल आपके पास बड़ी होती है, इसके अंदर प्रेजेंट होती है, लेकिन जब आ, ये टैडपोल फ्रॉग के अंदर कन्वर्ट होता है, ये टोड के अंदर ना, तो जो टेल होती है ना इसकी वो डीजनरेट हो जाती है, टूट जाती है। लेकिन अगर टैडपोल के स्ट्रक्चर की बात की जाए तो बिल्कुल इसी तरह bacteriophage की तरह होता है वो।
अब जो हेड होता है ये आइकोसाहेड्रल होता है, मींस सिक्स एंडिंग्स होती हैं इसकी, देख आप काउंट कर सकते हैं कि हाँ सिक्स एंडिंग्स हैं इसकी। और इसका जो इनर कोर है हेड का, ये सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जीनोम से बना होता है। हेड के नीचे हमारे पास क्या होती है, नेक या कॉलर, जो कि सेपरेट करता है हेड को और टेल को। टेल अब हमारे पास क्या है, हॉलो ट्यूब है, जो कि किससे बनी होती है, प्रोटीन से। इसके अंदर न्यूक्लिक एसिड होते हैं जो कि इससे पास होके नेक्स्ट बैक्टीरिया के अंदर एंटर होते हैं और बैक्टीरिया के अंदर क्या काज करते हैं, इन्फेक्शन। टेल के आसपास या इसके बाहर क्या होती है हमारे पास, कंट्रेक्टाइल शीथ होती है। अब क्या होता है, इन्फेक्शन के दौरान ये जो शीथ है ये टूट जाती है। शीथ टूटने से क्या होता है, इसका जो जीनोम होता है ये आगे होस्ट के अंदर इंसर्ट हो जाता है। फिर होस्ट के अंदर जाने के बाद ये क्या करता है, उसकी बायोसिंथेटिक मशीनरी का कंट्रोल ले लेता है और अपनी अपनी रेप्लिकेशन करता है। अच्छा, हमारे पास end of the lateral base जो प्लेट के प्रेजेंट होते हैं प्रोसेसेस, जिनके अंदर क्या होती है, छह टेल फाइबर्स अटैच होती हैं। कितनी होती हैं? छह टेल फाइबर्स, और हर हर एक के साथ एक टेल पिन लगी होती है या स्पाइक लगी होती है लोअर सरफेस पे, ताकि जो टे, टेल फाइबर्स हैं ये इस बेस प्लेट से निकल ना जाएं। अब जो टेल फाइबर्स और टेल पिन है इन्वॉल्व होती हैं binding of the phage to the bacterium. अगर टेल फाइबर्स ना हो तो bacteriophage अटैच नहीं कर पाएगा बैक्टीरिया के ऊपर। अब इस कोर ट्यूब की टेल के बाद हमारे पास प्रेजेंट होते हैं एंजाइम्स। इसके नुक्कड़ पे ना जो टेल फाइबर्स हैं इनके लास्ट पे प्रेजेंट होते हैं लाइसोसोम एंजाइम्स। लाइसोसोम एंजाइम्स क्या करते हैं, सप्लेशन करते हैं। हाँ, ये ब्रेक डाउन करते हैं बैक्टीरिया की सेल वॉल को और अपना मटेरियल उसके अंदर सिरिंज की तरह अंदर इंसर्ट कर देते हैं, जैसे हम सिरिंज लगाते हैं स्किन के अंदर। हाँ बिल्कुल, जो नीडल होती है क्या करती है, पायर्सिंग का काम करती है ना हमारी स्किन का। पायर्सिंग पायर्सिंग के बाद हम क्या करते हैं, जो लिक्विड होता है वो इंजेक्ट कर देते हैं इनटू the serum या इनटू the muscles. अब ये करती क्या है कि ये डाइजेस्ट कर लेती है portion of the host cell wall, ताकि जो होस्ट सेल वाल टूटेगी तो उसके अंदर इसका जीनोम जाएगा ना, उसका कंट्रोल ले पाएगी। अच्छा, हमारे पास है साइंस टिडबिट्स, जो प्रोफेज है उसके अंदर जीन्स होते हैं। क्या होते हैं? Genes. We are very well aware about the genes कि ये हमारे पास क्या होता है, small part of the DNA is called gene. और जो जीन जीन है ये क्या बताता है, करेक्टराइजेशन बताता है ना, करेक्टर्स की ट्रांसमिशन कैसे होती है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर। अब जब सेल लाइसोजाइन लाइसोजिनाइज्ड हो जाता है, मतलब उसकी सेल वाल टूट जाती है, उसके अंदर इंसर्ट हो जाता है जीनोम वायरस का, तो जो एक्स्ट्रा जीन्स होते हैं ना वायरस के, वो सेल के अंदर एक्सप्रेस होना शुरू हो जाते हैं, अपने आप को जाहिर करना शुरू कर देते हैं कि होस्ट के सेल को क्या कर देंगे, रिसेसिव कर देंगे, दबा देंगे, छुपा देंगे, और खुद का जो करेक्टर है वो शो करवा देंगे उसके अंदर।
अब जो ये जीन्स हैं ये प्रॉपर्टीज को भी चेंज कर देते हैं बैक्टीरियल सेल को। डेफिनेटली सी बात है, जब हमारी बॉडी के या बैक्टीरिया की बॉडी के अपने सेल को क्या कर दिया इन्होंने, छुपा दिया है, और क्या करेंगे वायरस अपनी खसूसियात उसके अंदर जाहिर करना शुरू कर देंगी, तो डेफिनेटली सी बात है उसकी प्रॉपर्टीज भी क्या हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी। इस प्रोसेस को हम कहते हैं लाइसोजेनिक कन्वर्जन या फेज कन्वर्जन। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, हमारे पास है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम, ये कॉज करता है फूड पॉइजनिंग। बहुत सारे टॉक्सिन्स होते हैं। टॉक्सिन्स कौन से होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं। उनमें से जो दो हैं वो इनकोडेड होते हैं बाय प्रोफेज जीनोम्स। इनको जो प्रोफेज जीनोम है वो रिकॉग्नाइज कर लेता है। फूड पॉइजनिंग आपको कब होती है? जब आप ओवर ईटिंग कर लेते हैं या या आपका फूड जो है वो प्रॉपरली कुक्ड नहीं होता, पूरी तरह पका नहीं होता। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, हमारे पास है life cycle of bacteriophage. अब bacteriophage के दो लाइफ साइकिल है, एक लाइटिक है और एक लाइसोजेनिक साइकिल है। सबसे पहले bacteriophage का साइकिल है हमारे पास लाइटिक साइकिल, इसके अंदर आपके पास दो मेन स्टेप्स है। पहला क्या है, इन्फेक्शन प्रोसेस।